जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, इसके पहले जो वीडियो आया था दोस्तों, उसमें मैं आप लोगों को बताया था कि जो वैकेंसी आई हुई है दोस्तों, झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2022 की, तो उसके जो फॉर्म फिलअप का जो डेट है दोस्तों, उसे एक्सटेंड किया गया है। और डेट एक्सटेंड करने के बाद जो डेट है दोस्तों, वो न्यू जो डेट है दोस्तों फॉर्म फिलअप का, वो 15 जुलाई से लेकर 30 जुलाई तक कर दिया गया है। यानी 15 दिनों के लिए जो डेट है दोस्तों फिर से एक्सटेंड किया गया है, जो बहुत ही अच्छी बात है। जो भी स्टूडेंट जो पहले फॉर्म फिलअप नहीं कर पाए किसी भी कारण से, तो वो फॉर्म फिलअप कर दे दोस्तों। जो शुल्क है दोस्तों वो केवल सौ रुपये है जनरल ओबीसी के लिए, और बाकी जो आरक्षण कैटेगरी के दोस्तों उनको आरक्षण मिलेगा, उनको मात्र पचास रुपये लगने वाले दोस्तों। तो आप लोग ज़रूर फॉर्म को फिलअप कर दें। और अगर बात करें दोस्तों, तो मैं आप लोग को बताया था कि इससे रिलेटेड और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो भी मैं आप लोग को बता दूंगा कि कौन कौन से पोस्ट पे वैकेंसी आई हुई है, क्या वेतनमान है। उसके बाद अगर बात करें दोस्तों तो शैक्षणिक योग्यता क्या चाहिए, एज क्राइटेरिया क्या है, हर चीज़ से संबंधित मैं आप लोगों को फिर से एक वीडियो बना दे रहा हूँ दोस्तों। हालांकि इसके पहले मैं एक वीडियो बनाया था, लेकिन ये अपडेट है दोस्तों, अपडेट जो हुई है दोस्तों नोटिफिकेशन में, वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं दोस्तों इस पूरे वीडियो को। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले दोस्तों, और वीडियो को लाइक करके शेयर भी कर दें। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आप देख सकते हो यह जो नोटिफिकेशन है दोस्तों वो झारखंड नगरपालिका सेवा संवर्ग संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा दोस्तों 2022 की। और आगे अगर बढ़ें तो आगे हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एज देख लेते हैं दोस्तों। अगर न्यूनतम एज की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 21 वर्ष है। जी हाँ दोस्तों, अगर न्यूनतम एज की बात करें तो वो है 21 वर्ष। और अगर मैक्सिमम, जी हाँ दोस्तों, अगर मैक्सिमम एज की अगर बात करें तो आप देख सकते हो जो अनारक्षित कैटेगरी के है दोस्तों उनका जो एज है दोस्तों वो 35 वर्ष है। जी दोस्तों, यानी अनारक्षित वर्ग के जो कैंडिडेट हैं उनका जो मैक्सिमम एज है वो 35 वर्ष है और न्यूनतम एज जो है वो 21 वर्ष है। न्यूनतम एज सभी के लिए 21 वर्ष है दोस्तों। और मैक्सिमम की बात करें तो आप देख सकते हैं अनारक्षित के लिए 35 वर्ष है। और पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो से संबंधित जो पुरुष हैं दोस्तों उनका सैंतीस वर्ष है। और महिला की अगर बात करें तो अनारक्षित हो, अत्यंत पिछड़ा वर्ग हो, अनुसूचित एक एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूचित दो से जो संबंधित हैं उनका जो मैक्सिमम एज है दोस्तों वो अड़तीस वर्ष है, दोस्तों यानी थर्टी एट ईयर्स है। उसके बाद अगर बात करें अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति की अगर बात करें तो आप देख सकते हो मैक्सिमम एज जो है वो चालीस वर्ष यहाँ पे रखा गया है। दोस्तों वीडियो देखने के बाद अगर आप लोग को किसी तरह कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी प्रश्न हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपके प्रश्नों का आंसर अवश्य दूंगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं दोस्तों कौन कौन से पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है और इसका वेतनमान क्या है और शैक्षणिक योग्यता, दोस्तों पदनाम, वेतनमान और शैक्षणिक योग्यता क्या है वो हर चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ दोस्तों। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट जो फॉर्म फिलअप पहले नहीं किए थे, तो जो नए फॉर्म फिलअप करने वाले दोस्तों उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जानकारी नहीं है इसके बारे में तो आप लोग जरूर इस पूरी वीडियो को देखें, कहीं स्किप ना करें दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है।
तो चलिए देखते हैं दोस्तों, अगर पदनाम की बात करें यानी पोस्ट की अगर बात करें तो पहला जो पोस्ट है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, वो है गार्डन अधीक्षक, जिसको यानी समूह ख से संबंधित है यह पोस्ट, राजपत्रित पोस्ट है दोस्तों। और अगर बात करें वेतन की तो आप देख सकते हैं वेतन जो है दोस्तों वो है, आप देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये, जो मैक्सिमम जो वेतनमान आपका होगा दोस्तों वो एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये होने वाला दोस्तों। और स्टार्टिंग पे जो है वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये होने वाली है। अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से कृषि विज्ञान, हॉर्टिकल्चर, वानिकी में आपको स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। तो ये पहला पोस्ट था दोस्तों। अगर दूसरे पोस्ट की बात करें, टोटल यहाँ पे छः पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। दूसरे पोस्ट की बात करें तो आप देख सकते हैं दोस्तों दूसरा जो पोस्ट है, दूसरा जो पद है दोस्तों वो है वेटरनरी ऑफिसर, जिसको वेटरनरी ऑफिसर है। अगर पे मैट्रिक्स की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये इसका वेतनमान होने वाला है, जिससे यानी जो न्यूनतम वेतनमान है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये और मैक्सिमम की बात करें तो तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये होने वाला है। अगर यहाँ पे हम लोग बात करें शैक्षणिक योग्यता की तो शैक्षणिक योग्यता है दोस्तों किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से veterinary science and animal husbandry में स्नातक की डिग्री होना अनिवार्य है। आगे बढ़ते दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं। अगर तीसरे पदनाम की बात करें, तीसरे पोस्ट की बात करें तो तीसरा जो पोस्ट है दोस्तों वो है सैनिटरी एंड फूड इंस्पेक्टर, बहुत ही अच्छा पोस्ट है दोस्तों। अगर बात करें तो इसका जो पे मैट्रिक्स यानी पे लेवल जो है दोस्तों पे लेवल फोर है दोस्तों। और अगर वेतनमान की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पच्चीस हज़ार पाँच सौ जो है वो मिनिमम वेतनमान है। और अगर मैक्सिमम की बात करें तो इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये जो है दोस्तों वो मैक्सिमम वेतनमान इसमें दिया गया है। अगर यहाँ पे आप बात करें शैक्षणिक योग्यता की तो आप देख सकते हैं किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से post graduation diploma in water sanitation and hygiene या post graduation diploma in environment health and hygiene या post graduate diploma in industrial science या post graduate diploma in hygiene diet and nutrition. तो ये यहाँ पे शैक्षणिक योग्यता दी गई दोस्तों। तो ये अगर ये शैक्षणिक योग्यता आपकी है तो आप इस इन पोस्टों के लिए ज़रूर आप फॉर्म फिलअप करें दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट की अगर बात करें तो नेक्स्ट जो है दोस्तों वो है नेक्स्ट पोस्ट की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो पोस्ट है दोस्तों वो है सैनिटरी सुपरवाइजर। बात करें तो यह राजपत्रित पद है दोस्तों, समूह ग में आती है। अगर वेतनमान की बात करें तो वेतनमान है दोस्तों इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये, जो यानी मैक्सिमम जो पे है वो है उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आप शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, किसी किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से post graduation diploma in sanitary inspector या post graduate diploma in health and sanitation या post graduate diploma in water sanitation and hygiene से संबंधित यहाँ पे जो है वो शैक्षणिक योग्यता रखी गई है इस पोस्ट के लिए।
आगे देखते हैं दोस्तों, पोस्ट नंबर फाइव है, यानी पदनाम जो है दोस्तों वो राजस्व निरीक्षक का है जिसको यानी नेक्स्ट जो पोस्ट है वो है राजस्व निरीक्षक। अगर वेतनमान की बात करें तो पच्चीस हज़ार पाँच पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार एक सौ रुपये है। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से वाणिज्य, अर्थशास्त्र, गणित, सांख्यिकी में स्नातक की डिग्री आपकी है तो आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है। आगे देखते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट और अंतिम जो पोस्ट है वो है विधि सहायक। अगर वेतनमान की बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे पे मैट्रिक्स लेवल फाइव का है। और अगर वेतनमान की बात करें तो वेतनमान है दोस्तों उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बिरानवे हज़ार तीन सौ रुपये, जिसमें यानी मैक्सिमम जो वेतनमान है वो है बिरानवे हज़ार तीन सौ रुपये और मिनिमम उनतीस हज़ार दो सौ रुपये। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से विधि में स्नातक की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें सिर्फ मैं इंपॉर्टेंट चीज़ों को यहाँ पे कवर किया हूँ दोस्तों। अगर और भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, अगर किसी तरह कोई भी डाउट हो किसी भी चीज़ में, तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें दोस्तों। तो नेक्स्ट है दोस्तों पात्रता, यानी कौन से कैंडिडेट जो है वो पात्र होंगे इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। तो आपको मैं बता दूं दोस्तों कि जैसा कि पता कि JSSC की जितने भी वैकेंसी आएंगी वो सारे जो हैं वो स्थानीय स्टूडेंट के लिए आरक्षित हैं। और स्थानीय स्टूडेंट भी दोस्तों अगर आपने मैट्रिक और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ दिया गया दोस्तों, अगर आपने मैट्रिक और इंटर अगर झारखंड से किया है तभी आप जो है वो एलिजिबल होंगे। अगर आप स्थानीय निवासी भी हैं और अगर मैट्रिक और इंटर जो है वो बाहरी राज्यों से किए हुए हैं तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ऐसा यहाँ पे साफ साफ दिया गया दोस्तों। और जो आरक्षित कैटेगरी के स्टूडेंट हैं जो सो जिनको आरक्षण का लाभ मिलता है झारखंड में, उनके लिए यह बाधा नहीं होगी। वो कहीं से भी अगर मैट्रिक इंटर किए हुए तो वो इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, ऐसा यहाँ पे देखिए दिया गया है। तो इन चीज़ों को भी आप लोग ज़रूर देख लें। चलिए आगे बढ़ते हैं और जो चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। तो अब हम लोग देखते हैं दोस्तों परीक्षा का क्या स्वरूप रहता है, जिसमें परीक्षा कैसे होती है। तो परीक्षा की अगर बात करें दोस्तों तो आप यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा जो है वो ओ एम आर सीट पे होती है, जिसमें ऑनलाइन नहीं होती है, ओ एम आर सीट पे होती है। और बाकी जो आप यहाँ पे देख सकते हो जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ दी है वो भी आप देख लें। नॉर्मलाइज भी किया जाता है दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि एक ही दिन में पूरी परीक्षा नहीं हो पाती है, तो अगर आगे पीछे होती है तो नॉर्मलाइज किया जाएगा पेपर को। उसके बाद अगर परीक्षा स्वरूप की बात करें तो परीक्षा केवल एक ही चरण में होगा दोस्तों, मुख्य परीक्षा के रूप में यह एग्जाम होगा, ऐसा नहीं कि पी टी मेंस होगा, प्रारंभिक मुख्य परीक्षा ऐसा नहीं होगा, केवल मुख्य परीक्षा होगा दोस्तों। और अगर मुख्य परीक्षा की बात करें तो यहाँ पे देखिए कुछ और चीज़ दी, दी गई है दोस्तों। जैसा कि अगर बात करें तो परीक्षा में सभी प्रश्न है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, यहाँ पे देखिए दिया गया वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय होंगे दोस्तों। और एक प्रश्न का जो पूर्णांक है वो थ्री मार्क्स होगा, जिसमें यानी अगर एक क्वेश्चन आप सही करते हैं तो तीन नंबर थ्री मार्क्स आपको मिलने वाले हैं। और अगर आप एक क्वेश्चन जो है गलत करते हो दोस्तों तो आपके एक अंक की कटौती की जाएगी। तो ऐसे यहाँ पे देखिए दिया गया है।
चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, और भी जो चीज़ें वो देख लेते हैं। तो और जो चीज़ें दोस्तों वो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो मुख्य परीक्षा में कौन कौन से पेपर्स होंगे, syllabus क्या होगा, वो मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ दोस्तों। तो अगर बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केवल एक ही मुख्य परीक्षा होगा, जिसमें अगर बात करें तो पहला जो पेपर है प्रश्न पत्र एक जो है दोस्तों वो भाषा ज्ञान से संबंधित होगा। टोटल अगर प्रश्नों की बात करें तो 120 क्वेश्चन होंगे, दो घंटे का समय आपको मिलेगा दोस्तों। अगर बात करें क्या क्या टॉपिक हुआ तो आप देख सकते हैं हिंदी भाषा ज्ञान से रिलेटेड 60 प्रश्न होंगे, 60 क्वेश्चन होंगे, और अंग्रेजी भाषा ज्ञान से रिलेटेड 60 क्वेश्चन होंगे। ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और प्रश्न पत्र एक की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें आपको केवल 30% मार्क्स लाना है दोस्तों, केवल 30% ला के आपको क्वालिफाइंग करना है। यह जो पेपर है यानी पेपर वन जो है दोस्तों वो केवल क्वालिफाइंग पेपर है, इसका जो अंक है वो फाइनल मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा। तो आप लोग क्वालिफाई जरूर करें इसमें दोस्तों, क्वालिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इस पेपर को ज़रूर देख लें। और विस्तारपूर्वक आपको syllabus चाहिए तो मैं आप लोगों को सेंड कर दूंगा दोस्तों Telegram पे, आप लोग Telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। चलिए नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, प्रश्न पत्र दो देखते हैं। अगर प्रश्न पत्र दो की बात करें तो आप देख सकते हैं यह जो प्रश्न पत्र दोस्तों वो जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा ज्ञान से संबंधित है दोस्तों, जिसमें टोटल सौ प्रश्न होंगे। समय की बात करें तो दो घंटे का समय आपको मिलने वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों दो घंटे का समय मिलेगा। और जो जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा जो है दोस्तों वो यहाँ पे मेंशन किया गया, आप देख सकते हो उर्दू, संथाली, बंगला, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़ुख, कुरमाली, खोरठा, नागपुरी, पंचपरगनिया, उड़िया, ये सारे लैंग्वेज जो हैं वो होने वाले हैं दोस्तों। और जैसे कि मैं बताया सौ बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होंगे। दो घंटे का समय मिलेगा, एक प्रश्न के आपको तीन नंबर मिलने वाले हैं और एक गलत आंसर के आपको एक नंबर काट लिए जाएंगे, यानी एक अंक काट लिया जाएगा। और टोटल जो आप देख सकते हैं यहाँ पे तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे कम से कम आपके तीस मिनिमम जो आपके मार्क्स होने वाले हैं दोस्तों, मिनिमम जो परसेंटेज है वो तीस प्रतिशत यहाँ पे दिया गया, यानी मिनिमम आपके तीस प्रतिशत आने ही चाहिए, नहीं तो आप वैसे भी डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट की बात करें प्रश्न पत्र तीन की अगर बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रश्न पत्र तीन, प्रश्न पत्र तीन में आप देख सकते हैं दोस्तों कौन कौन से विषय होने वाले हैं। तो इसमें टोटल जो प्रश्नों की संख्या है वो डेढ़ सौ होने वाली है दोस्तों। और परीक्षा अवधि की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो घंटा तीस मिनट यानी ढाई घंटे का आपको समय मिलने वाला है दोस्तों। और अगर आप देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जो विषय होने वाले हैं वो हैं तकनीकी विशिष्ट विषय, जिसमें से टोटल सौ प्रश्न होंगे। सामान्य अध्ययन से रिलेटेड बीस प्रश्न होंगे, सामान्य गणित से रिलेटेड बीस प्रश्न होंगे और सामान्य विज्ञान से संबंधित दस प्रश्न होने वाले हैं। टोटल प्रश्नों की बात करें तो डेढ़ सौ प्रश्न होने वाले हैं। तो इसमें भी आपको जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है दोस्तों वो तीस प्रतिशत यहाँ पे रखा गया, यानी मिनिमम जो है तो आपको तीस प्रतिशत लाने ही लाने हैं। बाकी जो कट ऑफ है दोस्तों वो तो अलग ही होने वाला है, लेकिन मिनिमम जो कट ऑफ है वो तीस प्रतिशत यहाँ पे दिया गया। अगर आप इसे कम लाते हो तो आप वैसे भी डिस्क्वालीफाई हो जाओगे।
तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी दोस्तों जो मैं आप लोगों को बता दिया हूँ। ओके दोस्तों, तो अभी के लिए बस इतना ही। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा होगा। और अगर आपको इसके बाद भी किसी तरह कोई भी डाउट, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें दोस्तों, मैं आपके प्रश्नों का आंसर बिल्कुल दूंगा। ओके दोस्तों, तो अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।